हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर फाइव beej beej beej. तो आइए आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। सबसे पहले एक नज़र देख लेते हैं पाठ को, उसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो आज का हमारा पाठ है beej beej beej. तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपका कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत चैप्टर नंबर फाइव beej beej beej. और आप देखें यहाँ पर इस पाठ को एक नज़र आप भी पाठ पर डालें, चाहे तो आप यहाँ से पाठ को पढ़ लें और चाहे तो आप अपनी नोटबुक में इस पाठ से संबंधित कुछ खास बातें नोट भी कर सकते हैं और अपनी पाठ्य पुस्तक से आप इस पाठ को पढ़ भी सकते हैं। इसके बाद हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, कई सारे प्रश्न पूछ रखे हैं। इन प्रश्नों के उत्तर हम आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाले हैं। आप उन प्रश्नों के उत्तर भी अपनी नोटबुक में नोट करेंगे ताकि आप उन्हें अच्छे से याद भी कर सकें। तो बच्चों, ये है पूरा पाठ आपका। आप इसकी एक झलक देखें और इसे पढ़ने का प्रयास करें, इसे अच्छे से समझें। इसके बाद हम सीधे आपको लिए चलेंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तरों पर। तो देख रहे हैं ना आप, ये है आपका चैप्टर नंबर फाइव beej बीज और बीज। तो यहाँ पर ये था पूरा पाठ जो हमने आपको दिखाया। आप वीडियो को रोक करके पाठ को पढ़ सकते हैं। इसके बाद बच्चों आइए सीधे लिए चलते हैं आपको इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तरों पर। आप उन्हें अपनी नोटबुक में लिख भी सकते हैं। तो बच्चों, ये हैं आपके चैप्टर नंबर फाइव beej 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 पाठ के प्रश्न उत्तर। आपने पाठ की एक झलक देख ली है। आप उस पाठ को अपनी पाठ्य पुस्तक या इस वीडियो से एक बार अच्छे से पढ़ लें। और आइए सीधे हम आपको बताते हैं इस पाठ में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके उत्तर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आपके लिए पेज नंबर कितना है, बयालीस, यानी कि फोर्टी टू। प्रश्न संख्या फोर्टी टू पर आप देखेंगे यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, चर्चा करो। और पहला प्रश्न है, तुम्हारे घर में कौन-कौन सी चीज़ें खाना बनाने से पहले भिगोई जाती हैं और क्यों? उत्तर लिखेंगे आप, मेरे घर में चना, मूंग, मटर, राजमा आदि को बनाने से पहले भिगोया जाता है। इनके दाने बहुत कड़े होते हैं जिन्हें पकाने में बहुत समय लगता है। भिगोने से ये मुलायम हो जाते हैं तथा इन्हें पकाने में भी बहुत कम समय लगता है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद आपके लिए है दूसरा प्रश्न। यहाँ पर दूसरे प्रश्न में क्या पूछा है, तुम्हारे घर में कौन-कौन सी चीज़ें अंकुरित करके खाई जाती हैं, उन्हें अंकुरित कैसे किया जाता है और कितना समय लगता है। यहाँ पर लिखेंगे आप कितना समय लगता है। उत्तर लिखेंगे आप, मेरे घर में चना, मूंग, यहाँ पर लिखेंगे मूंग अंकुरित करके खाए जाते हैं। चने या मूंग को पानी में रात भर भिगोया जाता है। सुबह उसे पानी से निकालकर गीले कपड़े से बांधकर छोड़ दिया जाता है। चने को अंकुरित होने पर या होने में 36 से 48 घंटे और मूंग को अंकुरित होने में 24 से 32 घंटे लगते हैं। इस प्रकार आप दूसरे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके लिए बच्चों, क्या तुम्हें या तुम्हारे आसपास किसी को डॉक्टर ने अंकुरित खाने की सलाह दी है और क्यों? तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप उत्तर? हाँ, मेरी माँ को डॉक्टर ने अंकुरित खाना खाने की सलाह दी है, ये बहुत ही पौष्टिक होते हैं। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं तीसरे प्रश्न का। इसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए, यहाँ पर आप ध्यान दें, यहाँ पर जो है आप जाएंगे पृष्ठ संख्या 43 यानी कि 43 नंबर पेज पर देखें आप, आप अपनी पाठ्य पुस्तक के 43 नंबर पेज पर देखें। यहाँ पर आपके लिए करके देखो, आप देख रहे हैं यहाँ पर करके देखो, आप अपने पेज में ढूंढें। तो यहाँ पर आगे लिखा है, याद है कक्षा चार में जड़ों का जाल पाठ में तुमने बीज के प्रयोग किए थे, आओ एक और प्रयोग करके देखें। और यहाँ पर आपके लिए नंबर एक लिखा है, चने के कुछ दाने और तीन कटोरियाँ लो। पहली कटोरी में चने के चार पांच दाने लो और कटोरी को पानी से पूरा भर दो। दूसरे प्रयोग में क्या लिखा है, दूसरी कटोरी में भी उतने ही चने भीगी हुई रुई या कपड़े से लपेट कर रख दो। ध्यान रहे कपड़ा या रुई सूखने न पाए। तीसरी कटोरी में केवल चने ही रखो। इस प्रकार से आप रखेंगे। और यहाँ पर नंबर तीन है, तीनों कटोरियों को ढक दो। दो दिन बाद देखो और लिखो कटोरियों के चनों में क्या बदलाव दिखा। तो आपको क्या क्या बदलाव दिखा, यहाँ पर ये आपका जो प्रयोग है यानी प्रैक्टिकल, उसका जो है यहाँ पर रिजल्ट होगा, क्या रिजल्ट होगा, इस प्रकार से होगा। पहली कटोरी है, दूसरी कटोरी और तीसरी कटोरी में क्या क्या फ़र्क होगा। क्या बीजों को हवा मिल रही है, तो पहली कटोरी में नहीं, दूसरी में हाँ और तीसरी में भी हाँ। इस प्रकार से आप चार्ट बनाएंगे। उसके बाद क्या बीजों को पानी मिल रहा है, यहाँ पर पहले में हाँ, दूसरे में हाँ और तीसरे में नहीं। और उसके बाद क्या लिखा है, बीजों में क्या बदलाव आया, बीज काले पड़ गए पहली कटोरी में, दूसरी कटोरी में बीज फूलकर बड़े हो गए और तीसरी कटोरी में कोई बदलाव नहीं आया। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर आगे लिखेंगे, क्या बीजों में अंकुरण हुआ, पहली कटोरी में नहीं, दूसरी में हाँ और तीसरी में नहीं। तो इस प्रकार से आपने देखा नहीं, यहाँ पर जब आपने प्रयोग किया तो आपका ये था आपका रिजल्ट, इस प्रकार से बनेगा, पहली कटोरी, दूसरी कटोरी और तीसरी कटोरी का। और इसी प्रकार से आप एक सारणी बनाएं, एक टेबल बनाएं और उसे लिखें। इसके बाद है अगला प्रश्न आपके लिए, बताओ और लिखो। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, किस कटोरी के बीजों में अंकुरण हुआ? इस कटोरी को, इस कटोरी और बाकी कटोरियों के बीजों में क्या अंतर है? तो उत्तर लिखेंगे आप, अंकुरण केवल दूसरी कटोरी में हुआ। कटोरी दो के चने को पानी और हवा दोनों मिले। कटोरी एक के चने को केवल पानी ही मिला और कटोरी तीन के जो चने थे उनको केवल हवा ही मिली। अंकुरण के लिए हवा और पानी दोनों जरूरी है। इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, देख रहे हैं ना आप यहाँ पर दूसरा, गोपाल की माँ ने भिगोए हुए चने अंकुरित करने के लिए गीले कपड़े में क्यों बांधे? उत्तर लिखेंगे, गोपाल की माँ ने भिगोए चने अंकुरित करने के लिए गीले कपड़े में इसलिए बांधे ताकि चने को पानी और हवा दोनों मिलें। इस प्रकार से आप इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। आप इसे अपनी नोटबुक में लिखते चले जाएं। तीसरा यहाँ पर तीसरा प्रश्न आपके लिए, साबुत मसूर की दाल को हम अंकुरित नहीं कर पाते, सोचो क्यों? उत्तर लिखेंगे, साबुत मसूर की दाल बनने में मसूर को कई प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है, इसके कारण उसकी अंकुरित होने की क्षमता खत्म हो जाती है। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। चौथा प्रश्न आपके लिए, आप देख रहे हैं यहाँ पर चौथा प्रश्न, अपने अंकुरित बीज को ध्यान से देखो और उसका चित्र बनाओ। तो यहाँ पर है ये है बच्चों अंकुरित बीज, आप देख रहे हैं यहाँ पर, और इसका चित्र बनाएंगे। आप भी इसी प्रकार से चित्र बनाएंगे, उत्तर ही होगा आपके लिए। इस प्रकार से आप जो है एक अंकुरित बीज लेंगे और उसका चित्र बनाएंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर, आपको दिख रहा होगा पूरा अंकुरित बीज। इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर इस बीज के द्वारा चित्र बनाकर बताएंगे। इसके बाद चलेंगे आप अगले पेज पर। तो अगला पेज होगा आपका कितना, 44 नंबर पेज, यानी कि पृष्ठ संख्या 44 पर आप देखेंगे, वहाँ पर आपको मिलेगा प्रश्न, किसका पौधा कितना बड़ा। ये ना आपके लिए किसका पौधा कितना बड़ा, आप पेज पर देखें। एक गमला या चौड़े मुंह वाला डिब्बा लो, इसके नीचे छोटा सा छेद करके मिट्टी भरो। किसी एक किस्म के चार पांच बीज मिट्टी में दबा दो। कक्षा में सभी बच्चे अलग अलग किस्म के बीज बोएं। कैसे बीज बोएं? जैसे सरसों, मेथी दाना, तिल, धनिया आदि। और उन पर नाम लिखें कि किसने क्या बीज बोया। बीज का नाम आपको मालूम होना चाहिए, किस दिन बोया तारीख मालूम होनी चाहिए। आप जिस दिन से तुम्हें छोटा सा पौधा निकलता दिखे उस दिन से अपनी तालिका भरो। तो आप किस प्रकार से भरेंगे? उत्तर में लिखेंगे आप बीज का नाम, बीज बोने की तिथि पाँच नवंबर। और इस प्रकार से आप एक तालिका बनाएंगे, एक सारणी ऐसी बनाएंगे बच्चों, आप ध्यान दें।
तारीख लिखेंगे, तालिका में इतने सारे खाने बनाएंगे आप और तब आपके प्रश्न का उत्तर बनेगा। पहले लिखेंगे आप तारीख, पौधे की लंबाई सेंटीमीटर में कितने पत्ते दिखे, को, कोई और बदलाव हुए तो क्या-क्या हुए आप लिखेंगे यहाँ पर। इस प्रकार से पाँच नवंबर को बोया था और ये वन एंड हाफ सेंटीमीटर यहाँ पर जो है लंबाई बढ़ी और कितने पत्ते दिखे, दो पत्ते दिखे और कोई बदलाव हुआ नहीं हुआ। तो इसी प्रकार से आप जो है यहाँ से इस टेबल को बना सकते हैं। इसके बाद लिखेंगे आप छः नवंबर को कितना बढ़ा, दो सेंटीमीटर और कितने पत्ते दिखे, तीन, और कुछ और बदलाव आए नहीं। सात नवंबर को क्या हुआ, इक्कीस सेंटीमीटर यह बढ़ गया, इक्कीस एंड हाफ सेंटीमीटर और यहाँ पर चार पत्ते दिखने लगे और तना मोटा हो गया। इस प्रकार से आपको बदलाव दिखते चले जाएंगे पौधे में। और इसी प्रकार से आठ नवंबर को पौधा कितना हो गया, चार सेंटीमीटर। आप देख रहे हैं यहाँ पर चार सेंटीमीटर, छः पत्ते दिखने लगे और तना और भी मोटा हो गया, ये इसमें बदलाव आए। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इस प्रश्न के लिए ये टेबल बनाएंगे। इसके बाद आइए चलते हैं पृष्ठ संख्या पैंतालीस पर। आप देखें यहाँ पर फोर्टी फाइव नंबर पेज पर देखें, यहाँ पर आपके लिए प्रश्न पता करो। और पहला प्रश्न है आपके लिए, बीज बोने और छोटा पौधा दिखने में कितने दिन लगे? उत्तर लिखेंगे बीज बोने और छोटा पौधा दिखने में छः से सात दिन लगे। दूसरा प्रश्न है, पहले दिन और दूसरे दिन पौधे की लंबाई में कितना अंतर था? उत्तर लिखेंगे आप, पहले दिन और दूसरे दिन पौधे की लंबाई में वन एंड हाफ सेंटीमीटर का अंतर था। देख रहे हैं ना आप यहाँ पर। और इस पर इसी प्रकार आप तीसरा प्रश्न देखें, किस दिन पौधे की लंबाई सबसे ज़्यादा बढ़ी? तो किस दिन बढ़ी बच्चों? तीसरे दिन पौधे की लंबाई सबसे ज़्यादा बढ़ी। तो आप करेंगे ना यही काम, बोएंगे एक पौधा किसी गमले में थोड़ी मिट्टी डालकर और उसमें पानी डालते रहेंगे और लिखते रहेंगे क्या-क्या आपने अंतर देखे। चौथा प्रश्न है, क्या हर दिन पौधे में नया पत्ता या पत्ते निकले? उत्तर लिखेंगे हाँ, हर दिन पौधे में नए पत्ते निकले। और पांचवा प्रश्न है, क्या पौधे के तने में भी कुछ बदलाव आया? उत्तर लिखेंगे आप हाँ, पौधे के तने में दिनों दिन मोटे और मजबूत हो गए, यानी कि जो पौधा था उसके तना, पौधे के तने दिनों दिन मोटे होते गए और मजबूत भी होते गए। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों अगला है यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, चर्चा करो। आप देख रहे हैं यहाँ पर चर्चा करो, अपनी पुस्तक के पेज में देखें, चर्चा करो। पहला प्रश्न है, किस बीज के पौधे को मिट्टी से बाहर आने में सबसे ज़्यादा दिन लगे? तो किस पौधे को लगे? आपने बहुत अलग-अलग प्रकार के बीज बोए थे, सबसे ज़्यादा दिन किस बीज ने लगाया? उत्तर लिखेंगे तिल के बीज को मिट्टी से बाहर आने में सबसे ज़्यादा समय लगता है।
इसके बाद नंबर दूसरा प्रश्न है, किस बीज के पौधे को मिट्टी से बाहर आने में सबसे कम दिन लगे? उत्तर लिखेंगे, सरसों के बीज को मिट्टी से बाहर निकलने में सबसे कम दिन लगे। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके लिए, कौन सा बीज उगा ही नहीं, क्यों नहीं उगा? उत्तर लिखेंगे, जिन बीजों को सही मात्रा में पानी और हवा मिली वे सभी अच्छे उगे और जिन्हें पानी और हवा नहीं मिली वे पौधे नहीं उगे। इस प्रकार आप लिख सकते हैं। इसके बाद है अगला प्रश्न आपके लिए, अगर तुम्हारा पौधा सूख गया या पीला हो गया तो सोचो ऐसा क्यों हुआ होगा। उत्तर लिखेंगे आप, पौधे पानी की कमी से पीले होते हैं और फिर सूख जाते हैं। इस प्रकार आप इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है बच्चों, पौधे को पानी न मिले तो क्या होगा? उत्तर लिखेंगे, पौधे पहले पीले होंगे फिर सूख जाएंगे। इसी प्रकार होगा ना। इसके बाद है आगे आपके लिए दिल की बात बताओ। यहाँ पर जो है आप जो है अपने पेज में देखें और ये दिल की बात बताओ। तो यहाँ पर आप ध्यान दें, यहाँ तक ही ये उत्तर समाप्त होता है आपका। और ये आगे फिर आपके लिए अन्य प्रश्नों के लिए यहाँ पर दिल की बात बताओ, ये ध्यान रखें इस उत्तर के साथ नहीं है, ये उत्तर यहीं तक समाप्त हो जाता है। तो यहाँ पर जो है तीसरा प्रश्न है, बीज के अंदर क्या होता है? उत्तर लिखेंगे आप, बीज के अंदर एक नन्हा पौधा होता है। और नंबर चार, छोटे से बीज से इतना बड़ा पौधा कैसे बनता है? उत्तर लिखेंगे आप, बीज मिट्टी से पानी अवशोषित कर अंकुरित हो जाते हैं। हो जाते हैं ना बच्चों, बीज जो है मिट्टी से पानी अवशोषित कर अंकुरित होकर पौधे बन जाते हैं। और इसके बाद अगले पेज पर चलते हैं, प्रश्न संख्या 46 यानी 46 नंबर पेज पर देखें आप अपनी पुस्तक के 46 नंबर पेज पर। सोचो और कल्पना करो, यहाँ पर आपको ऐसा मिलेगा, सोचो और कल्पना करो। पहला प्रश्न है, अगर पौधे चलते तो क्या होता, चित्र बनाओ। तो यहाँ पर आप इस प्रकार से चित्र बनाएंगे। देख रहे हैं ना आप चलते हुए पौधे का चित्र, किस प्रकार से पौधा चल रहा है, इस प्रकार से आप चित्र बना सकते हैं। ये है इसके हाथ, ये हैं पैर और ये पौधा, इसकी आंखें, ये पत्तियां वगैरह हैं इसकी। तो इसी प्रकार से आप भी एक सुंदर सा चित्र बना लें जो कि चलते हुए पौधे का होगा। इसके बाद आइए कितने सारे बीज, यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप, कितने सारे बीज, तुम कितनी तरह के बीज इकट्ठे, यहाँ पर लिखेंगे आप इकट्ठे। यहाँ पर क्या लिखेंगे, इकट्ठे। यहाँ पर इकड़े ना लिखें आप, इकट्ठे लिखें। तुम कितनी तरह के बीज इकट्ठे कर सकते हो, सोचो। तुम्हें ये बीज कहाँ कहाँ से मिलेंगे। सारी कक्षा मिलकर तरह तरह के बीजों को इकट्ठा करे, हो गए ना बहुत सारे बीज। इन बीजों को ध्यान से देखो, बीज के रंग, उनका आकार, ऊपरी सतह खुरदुरी या मुलायम कैसी होती है, दी गई तालिका से एक चार्ट बनाओ और पूरी कक्षा के बच्चे मिलकर उसे भरें। तो यहाँ पर आपने बहुत सारे बीज इकट्ठे किए और उनका आपने चित्र बनाना है और साथ साथ चित्र के साथ यहाँ पर इस प्रकार से आप एक तालिका भी बना सकते हैं जिसमें आप लिखेंगे बीज का नाम, बीज का रंग, आकार या चित्र बनाओगे आप और ऊपरी सतह कैसी थी। जैसे आपने राजमा देखा है ना, राजमा, राजमा खाई है आपने, राजमा की दाल, तो राजमा कैसे रंग का होता है? भूरे रंग का होता है। और यहाँ पर आप राजमा का जो है ऐसे दाना बना सकते हैं। और कैसा होता है ऊपर से? मुलायम। इस प्रकार से लिखेंगे आप। मूंग की दाल कैसी होती है? हरी। और चित्र बनाएंगे आप यहाँ पर। और कैसी होती है? मुलायम। चना कैसा होता है? भूरे रंग का। चित्र बना सकते हैं। और यहाँ पर लिखेंगे खुरदुरा। मटर कैसा होता है? भूरा। और चित्र बनाएंगे और मुलायम लिखेंगे। तो इस प्रकार से आप जो है ये सारी जो है यहाँ पर बीजों के नाम लिखेंगे, यहाँ पर उनका रंग लिखेंगे, यहाँ पर उनके चित्र बनाएंगे और यहाँ पर वो मुलायम हैं कि खुरदुरे हैं ये सब लिखेंगे। तो इस प्रकार से आप अपनी नोटबुक में एक टेबल बनाएं और इसे नोट करेंगे। ये आपका उत्तर होगा। ध्यान से देखें बच्चों, दिख रहा है ना आपको? इस प्रकार से आप बनाएंगे। इसके बाद चलते हैं अगले नंबर पेज पर, 47 नंबर पेज यानी 47 नंबर पेज पर देखें आप अपनी पाठ्य पुस्तक के, अपनी किताब के 47 नंबर पेज पर देखें। वहाँ पर क्या होगा आपके लिए? सोचो, एक प्रश्न होगा सोचो। इसके अंदर कई सारे प्रश्न हैं। देखो प्रश्न पहला, क्या इस सूची में सौंफ और जीरा भी है? हाँ, आप लिखेंगे हाँ, इस सूची में सौंफ और जीरा भी है। तो है बच्चों, यहाँ देखी थी आपने सौंफ और जीरा, ये है ना। देखो अभी आपने जो टेबल बनाई थी उसमें ये है जीरा और ये है सौंफ, तो है ना। तो आपने देखा यहाँ पर, तो क्या इस सूची में सौंफ और जीरा भी है? तो उत्तर लिखेंगे आप हाँ, इस सूची में सौंफ और जीरा भी है। दूसरा प्रश्न है, इकट्ठे किए गए बीजों में सबसे छोटा, यहाँ पर लिखेंगे आप छोटा, यहाँ पर छोटा, ये छोला हो गया ना यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप? छोटा, छोटा। यहाँ पर लिखेंगे इकट्ठे, क्या लिखेंगे? इकट्ठे। इकट्ठे किए गए बीजों में सबसे छोटा और सबसे बड़ा बीज कौन सा है? यह है आपके लिए प्रश्न। तो यहाँ पर लिखेंगे आप, उत्तर लिखेंगे इकट्ठे किए हुए सबसे छोटा बीज क्या है? भिंडी का। और सबसे बड़ा बीज आम का। यही है ना, सबसे बड़ा आम का बीज होता है, बड़ा सी बड़ी सी गुठली होती है आम की। अब इसके बाद जो है यहाँ पर आप लिखेंगे समूह बनाओ और लिखो। तो क्या लिखेंगे आप? पहला है जो बीज मसालों के रूप में इस्तेमाल होते हैं, उत्तर लिखेंगे आप जीरा, काली मिर्च, धनिया, मेथी, सौंफ आदि मसाले के रूप में इस्तेमाल होते हैं। यही बीज होते हैं ना, काली मिर्च, धनिया, मेथी, सौंफ, इसे आप लिखेंगे। इसी प्रकार से जो सब्जी के बीज हैं, और सब्जी के बीज कौन कौन से हैं बच्चों? आपने देखे सब्जी के बीज, जैसे भिंडी, टमाटर, खीरा, कद्दू, यहाँ पर लिखेंगे आप कद्दू।
आदि सब्जी के बीज हैं। और जो फलों के बीज हैं, फलों के, फलों से इकट्ठे किए गए हैं, क्या हैं? सेब के बीज, संतरे के बीज, पपीता आदि फलों के इकट्ठे किए गए हैं। और इसी प्रकार जो हल्के हैं, फूंक मारकर पता कर सकते हैं, तो कौन-कौन से हैं? हल्के बीज कौन से होते हैं? पतले से होते हैं, हल्के से फूंक मारकर उड़ जाते हैं। अजवाइन, जीरा, सौंफ। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। और जो चपटे हैं, चपटे कैसे होते हैं बच्चों? ऐसे चपटे बीज कौन-कौन से हैं? राजमा के, सेम, सेब के बीज और सेम, सेम की फलियां होती हैं और सेब तो फल होता है, आपको मालूम है। ये बीज कैसे होते हैं? चपटे। इसके बाद यहाँ पर तीसरा प्रश्न है आपके लिए, और समूह भी बनाओ, कितने समूह बना पाए? उत्तर लिखेंगे आप, बीज के हम निम्नलिखित समूह बना सकते हैं। कैसे? कै वाला लिखेंगे, छोटे बीज वाला, बड़े बीज वाला, हल्के बीज वाला और भारी बीज वाला और पानी में तैरने वाले बीज वाला। तो इस प्रकार से आप कितने, एक, दो, तीन, चार, पाँच समूह बना सकते हैं। इसके बाद चौथा प्रश्न है आपके लिए, क्या तुम बीजों से खेलने वाला कोई खेल जानते हो? अपने साथियों से बात करो। तो उत्तर लिखेंगे आप, आम के बीजों से बाजा बनाया जाता है। बनता है ना बच्चों? कभी आपने आम की गुठली को फोड़ के उसके अंदर से गुठली निकाली होगी और उसे जो है घिसकर उसके अंदर एक पत्ता डालेंगे और जैसे ही मुंह से उसे बजाएंगे तो पूं पूं की आवाज़ निकालता है। तो आम के बीज से बाजा बनाया जा सकता है और यह खेलने के लिए हो सकता है बच्चों के लिए। और इसके बाद अगले पेज पर चलते हैं, 48 नंबर पेज यानी 48 नंबर पेज पर देखें आप। यहाँ पर पहला प्रश्न है, क्या तुमने भी कोई बीज उड़ते हुए देखा है? उत्तर लिखेंगे आप, हाँ, हमने बीज उड़ते हुए देखा है। और नंबर दूसरा, तुम्हारे यहाँ उसे क्या कहते हैं? उत्तर लिखेंगे, हमारे यहाँ उसे बुढ़िया दादी कहा जाता है। तो आपने जो बीज उड़ता हुआ देखा है बच्चों, आप उसका नाम लिख सकते हैं। इसी प्रकार से नंबर तीन, अनुमान लगाओ कि तुम्हारे बीजों के समूह में से कितने बीज हवा में बिखरते होंगे। आप उत्तर लिखेंगे, मेरे बीज समूह में से कुछ बीज हवा में बिखरते होंगे, जैसे अजवाइन, जीरा, सौंफ। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। फिर चौथा प्रश्न आपके लिए, इन बीजों को देखकर तुम्हारे मन में क्या कुछ नया आइडिया आया? उत्तर लिखेंगे, हाँ, इन बीजों को देखकर मेरे मन में कुछ सजाने का आइडिया आया। आगे चलते हैं पेज नंबर 49 यानी कि उनपचास नंबर पेज पर आप देखें, किस पेज पर देखेंगे आप? 49 नंबर पेज पर देखें आप, वहाँ पर आपको मिलेगा प्रश्न, चित्रों को देखकर अंदाज़ा लगाओ कि इनमें बीज किस किस तरह से बिखर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, ये है यहाँ पर देखें, ये बिखर रहे हैं ना, कोई ये ले जा रही है गिलहरी, कोई ये चिड़िया ले जा रही है, और यहाँ कहीं जो है आप देखें यहाँ पानी में गिर रहा है कोई बीज। तो उत्तर लिखेंगे आप, पहले चित्र में गिलहरी बीज ढो रही है, दूसरे चित्र में चिड़िया बीज ढो रही है, जिससे पता चलता है कि जानवर और पक्षी बीज ढोते हैं। तीसरे चित्र में पता चलता है बीज पानी में तैर रहे हैं, पानी भी बीज ढोने का काम करते हैं। तो यहाँ नारियल गिरा ना पानी में और आगे चला गया, दूसरे किनारे पे जाके रुका और वहाँ नारियल का पेड़ हो गया। इसी प्रकार ये चिड़िया कहीं बीज ले जाके गिरा देगी तो वहाँ पे पौधा जम जाएगा, गिलहरी जहाँ गिराएगी वहाँ भी कोई पौधा नया जम जाएगा। तो इस प्रकार से बीज अलग-अलग तरह से इधर-उधर चले जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों आपके लिए, प्रश्न दो, पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर छिटक देते हैं, जैसे सोयाबीन की फलियां पककर सूख जाती है तो छिटक कर बीज बिखरने लगते हैं, उनकी आवाज़ सुनी आपने? उत्तर लिखेंगे नहीं, हमने इसकी आवाज़ नहीं सुनी। जब बच्चों सोयाबीन का जो बीज होता है ना, फली होती है मटर की तरह, जब उसके अंदर बीज सूख जाता है, अगर उसको हम हाथ से बजाएंगे तो कैसे वो फली जो हिलाएंगे तो उसे एक झुनझुने की तरह आवाज़ आती है, बीज अंदर बजने लग जाते हैं। और तीसरा प्रश्न है, सोचो अगर बीज बिखरते नहीं यानी एक ही जगह पड़े रहते तो क्या होता? उत्तर लिखेंगे आप, अगर बीज बिखरते नहीं बहुत सारी समस्याएं होती, जैसे एक पेड़ के सारे बीज वहीं रह जाते, उन बीजों से निकलने वाले पौधों को उचित धूप, पानी या हवा नहीं मिल पाती और वे ठीक से बढ़ नहीं पाते। यदि बीज वहीं पे गिर जाएं सारे तो क्या होगा, बहुत सारे पौधे एक ही जगह पे उग जाएंगे और उनको आपस में जो है एकदम टाइट हो जाएंगे, सब के सब भीड़ हो जाएगी वहाँ पर पौधों की और उन्हें हवा पानी ठीक ढंग से नहीं मिल पाएगा। चौथा प्रश्न है बच्चों, आप ध्यान दें यहाँ पर एक सूची बनाओ, बीज किस किस तरह से बिखरते हैं। तो आप उत्तर लिखेंगे बीज निम्न तरीकों से बिखरते हैं। यहाँ पर जैसे आप टेबल देख रहे हैं इसी प्रकार से आप टेबल बना सकते हैं, जानवरों के द्वारा, पक्षियों के द्वारा, हवा के द्वारा और पानी के द्वारा। तो इस प्रकार से बीज बिखर जाते हैं। और अगला, अब नए पेज पर चलते हैं, फिर पेज नंबर 50 यानी 50 नंबर पेज पर देखें आप, हम क्या समझें, ऐसे मिलेगा आपको वहाँ पर। पहला प्रश्न होगा, यह चित्र रीना ने बनाया है अपने अंकुरित बीज का। तुम्हें क्या लगता है इन बीजों को अंकुरित होने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती होगी? अपने शब्दों में लिखो। अगर उन ज़रूरी चीज़ों में से कोई न मिले तो रीना के बीज कैसे दिखेंगे, चित्र बनाकर दिखाओ। देख रहे हैं ना आप, ये है प्रश्न और इसका ये है उत्तर। इन बीजों को अंकुरित होने में हवा, पानी की ज़रूरत हुई होगी। अगर इन बीजों को हम इनमें से कोई चीज़ ना मिले तो बीज में कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि बिना हवा पानी के बीज उगेगा ही नहीं बच्चों।
अगला प्रश्न है, बीज किस तरह बिखरते हैं, किन्हीं दो तरीकों के बारे में अपने शब्दों में लिखो। तो आप लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे, बीज जानवरों के द्वारा, पक्षियों के द्वारा, हवा के द्वारा और पानी के द्वारा बिखरते हैं। उत्तर में के आगे क्या लिखेंगे, क और ख दो लिखेंगे आप। हल्के बीज हवा के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पहुंच जाते हैं और ख लिखेंगे, कुछ बीज पानी में तैरते तैरते बहुत दूर तक चले जाते हैं, जहां जाकर उनका पौधा बन जाता है। तो बच्चों, ये था यहाँ पर आपका कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के अंतर्गत पाठ नंबर 5 बीज बीज बीज, और हमने आपको इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर बताए। उम्मीद है कि आप इन प्रश्नों के उत्तरों को अच्छे से पढ़ेंगे, सुनेंगे और याद भी करेंगे और अपनी नोटबुक में नोट भी करेंगे ताकि आपको परीक्षा के समय किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो बच्चों, इसी प्रकार कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन और कक्षा 5 हिंदी के सभी पाठों को पढ़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी प्रकार लगातार पढ़ते रहें अपने कक्षा 5 पर्यावरण अध्ययन और हिंदी के सभी पाठों के उत्तर और अपनी नोटबुक में नोट भी करते रहेंगे। तो इसी के साथ लेते हैं आपसे विदा, मिलते हैं अगले पाठ पर्यावरण अध्ययन कक्षा 5 पाठ 6 में। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।